Now meter out circuit, इसके भी तीन केसेस हैं, एक फॉरवर्ड स्ट्रोक को कंट्रोल करने के लिए, एक रिटर्न स्ट्रोक को कंट्रोल करने के लिए और तीसरा स्ट्रोक रहेगा दोनों को भी आप कंट्रोल कर सकते हो। तो पहला केस हम लोग देखेंगे meter out circuit speed control of forward stroke, meter out forward stroke के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें हमारा पहला पॉइंट अप्लाई करना पड़ेगा कि आइडेंटिफाई करना पड़ेगा आउटपुट को। ओके, सिंस कौन सा सर्किट है ये, Meter Out Circuit है, तो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा पोर्ट ए और पोर्ट बी में से आउटपुट पोर्ट कौन सा है, और ये पूरा डिपेंड किस पे होता है, ये डिपेंड रहेगा कि कौन सा स्ट्रोक है। तो यहाँ पे स्ट्रोक कौन सा दिया हुआ है आपको, फॉरवर्ड स्ट्रोक। तो फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए आउटपुट पोर्ट कौन सा होगा, तो देखो अगर हम लोग बात करें, ये है फॉरवर्ड स्ट्रोक। ये फॉरवर्ड स्ट्रोक कब होगा, जब ऑयल यहाँ से इन होगा, पिस्टन पीछे की तरफ जाएगा, ओके, एक्सटेंड होगा। एक्सटेंड होने के बाद यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल है ये यहाँ से बाहर आएगा। तो ऑयल ने एंट्री किया यहाँ से, तो ये इनपुट हो गया और आउटपुट कौन सा हो गया, पोर्ट बी। तो पोर्ट बी के यहाँ पे हमें चेक वॉल्व और फ्लो कंट्रोल वॉल्व लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट क्लियर हो गया, फॉरवर्ड स्ट्रोक है तो पोर्ट बी पे हम लोग चेक वॉल्व और कंट्रोल वॉल्व लगाएंगे। नाउ नेक्स्ट आपको ध्यान देना है चेक वॉल्व के डायरेक्शन के ऊपर कि इसका आप डायरेक्शन कैसे रखोगे, ठीक है। तो जब Meter Out Circuit है तो आपको चेक वॉल्व का डायरेक्शन रिवर्स करना पड़ेगा, उल्टा करना पड़ेगा, ओके। तो इसको हमें घुमाना पड़ेगा। तो इसका वर्किंग पहले पढ़ेंगे और बाद में समझेंगे इसका हर एक केस। तो पहले पोजीशन में जब फॉरवर्ड स्ट्रोक हो रहा है तो ये जो P है ये कनेक्टेड रहेगा, पंप का लाइन जो है, प्रेशर का लाइन है, ये कनेक्टेड रहेगा A port के साथ। तो यहाँ से ऑयल अंदर की तरफ आएगा, पिस्टन पीछे की तरफ जाएगा। पिस्टन पीछे की तरफ जाने के बाद यहाँ से जो ऑयल है ये पोर्ट बी में से बाहर आने के बाद चेक वॉल से अभी ये जा नहीं सकता, ठीक है। चेक वॉल का डायरेक्शन आपने घुमा दिया है तो अभी आप ऊपर से नीचे नहीं आ सकते, ठीक है। तो पूरे फ्लो को कहाँ से आना पड़ेगा, इस छोटे रास्ते से, मतलब फ्लो कंट्रोल वॉल से। तो अभी ये फ्लो कंट्रोल वॉल जो है ये रजिस्ट करेगी, ओके। इसके स्पीड को आप कंट्रोल करोगे यहाँ से। तो ये फॉरवर्ड स्ट्रोक होते समय ये स्लोली होगा बिकॉज बहुत कम अमाउंट ऑफ ऑयल ही यहाँ से पास हो रहा है। तो यहाँ से जो ऑयल है ये फिर जाएगा टैंक में। तो यहाँ पे आपने कंट्रोल कहाँ पे किया, आउटपुट पे किया, तो ये Meter Out का केस बना, ठीक है। और पोर्ट बी को ही क्यों कंट्रोल किया, क्योंकि फॉरवर्ड स्ट्रोक में बी पोर्ट क्या होता है, आउटपुट पोर्ट होता है, ठीक है। नाउ रिटर्न आते समय इस केस में क्या होगा, देखो रिटर्न आते समय ये पोजीशन जो है चेंज हो जाएगा। तो पोजीशन में अभी ये जो P है ये कनेक्ट हो जाएगा B के साथ, ठीक है। तो प्रेशराइज्ड जो ऑयल है पंप से होके ये आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आने के बाद ये पास हो सकता है फ्लो कंट्रोल वॉल्व में से भी एज वेल एज इस चेक वॉल्व में से भी, ठीक है। अभी इसके पास दोनों भी रास्ते ओपन है, ओके, छोटा वाला भी और बड़ा वाला भी। तो पूरा जो ऑयल है ये आ जाएगा सिलेंडर के अंदर और यहाँ पे आपको रिटर्न स्ट्रोक मिलेगा जो नॉर्मल स्पीड में होगा, ठीक है, क्विकली ये होगा as compare to first one, ठीक है। और यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल है ये रिटर्न आ जाएगा टैंक में, ठीक है। तो ये हमारा पहला केस हो गया। अभी हमें इस स्ट्रोक को चेंज करना है, फॉरवर्ड की जगह पे हमें कंट्रोल करना है रिटर्न स्ट्रोक को, ठीक है। तो रिटर्न स्ट्रोक में हमें जस्ट आइडेंटिफाई करना है meter out circuit के लिए आउटपुट कौन सा है और ये जो flow control valve check valve है वहाँ पे हमें फिट कर लेना है, ठीक है। तो पहला जो है रिटर्न स्ट्रोक के लिए आउटपुट पोर्ट कौन सा रहेगा, अगर ये रिटर्न है तो पहला ऑयल यहाँ से अंदर जाएगा, ये इनपुट हो गया, और ए जो है उसके लिए आउटपुट हो गया। तो जो फ्लो कंट्रोल वॉल्व और चेक वॉल्व जो है ये दोनों भी हम लोग ए पॉइंट पे लगाएंगे, ठीक है। तो देखेंगे इसका वर्किंग, ओके। तो फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए यहाँ से जो है ऑयल पंप से होके डायरेक्शन कंट्रोल वॉल्व उसको भेजेगा फ्लो कंट्रोल वॉल्व में। तो ऊपर जाते समय ऑयल जो है इस फ्लो कंट्रोल वॉल्व में से पास होगा, एज वेल एज ये यहाँ से भी ऊपर जा सकता है, चेक वॉल्व में से भी ऊपर जा सकते हैं क्योंकि डायरेक्शन आपने घुमा दिया उसका, ठीक है। एरो नीचे की तरफ है तो नीचे से ऊपर फ्लो अलाउड है, ठीक है। तो फ्लो जो है यहाँ से भी ऊपर जाएगा। तो दोनों भी रास्ते से, छोटे रास्ते से भी और बड़े रास्ते से भी फ्लो गया, तो फ्लो को रिस्ट्रिक्शन मिला नहीं है, ओके। तो ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लो ऊपर गया, तो ये जो फॉरवर्ड स्ट्रोक है ये हमें नॉर्मल मिल गया, ठीक है। और यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल था ये रिटर्न आ गया टैंक में। नाउ रिटर्न आते समय आपने इसको चेंज कर लिया, चेंज करने की वजह से अभी ये जो पी है कनेक्ट हो जाएगा बी के साथ, तो पोर्ट बी में से ऑयल जो है अंदर आएगा, ओके, पूरा ऑयल अंदर आया। लेकिन जो प्रीवियस स्ट्रोक में जो बचा हुआ ऑयल था इसको कंपलसरी फ्लो कंट्रोल वॉल्व में से ही आना पड़ेगा, क्योंकि अभी रिटर्न आते समय चेक वॉल्व इसको अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि एरो नीचे की तरफ है तो नीचे की तरफ अभी फ्लो नहीं होगा, ठीक है। तो फ्लो को कहाँ से आना पड़ेगा, छोटे रास्ते से आना पड़ेगा जो कि है फ्लो कंट्रोल वॉल्व। तो काफ़ी कम अमाउंट में आप ऑयल को यहाँ से पास कर रहे हो, तो इसकी वजह से ये इसको रजिस्ट करेगा और ये पिस्टन धीरे धीरे आगे आएगा, तो धीरे धीरे हमें ये रिटर्न स्ट्रोक मिलेगा, ठीक है, ओके। तो तीसरे केस में हम लोगों ने पोर्ट ए और पोर्ट बी दोनों भी जगह पे फ्लो कंट्रोल वॉल्व और चेक वॉल्व दोनों को साथ में लगाया हुआ है, और इसका डायरेक्शन हम लोगों ने अभी चेंज किया। पहले क्या था, meter in सर्किट में इसका डायरेक्शन ऊपर की तरफ था चेक वॉल्व का, ओके। अब ये दोनों का डायरेक्शन नीचे की तरफ है, ओके। तो इसका वर्किंग कैसे होगा देख लेते हैं। तो प्रेशर लाइन जो है, पंप जो है, ये कनेक्ट होगा पोर्ट ए के साथ, तो यहाँ से ऑयल ऊपर की तरफ आएगा। अभी ऊपर जाते समय ये फ्लो कंट्रोल वॉल्व में से भी पास होगा एज वेल एज ये चेक वॉल्व में से भी पास होगा, क्योंकि दोनों भी रास्ते इसके पास ओपन है अभी। तो ये जो है पिस्टन को पीछे की तरफ ढकेलेगा, लेकिन यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल है जो पोर्ट बी में से बाहर आएगा, इसके पास एक ही रास्ता है, ठीक है। इसको कंपलसरी सिर्फ फ्लो कंट्रोल वॉल्व में से ही आना पड़ेगा, क्योंकि चेक वॉल्व इसको नीचे नहीं आने देगा, ठीक है। उसका डायरेक्शन नीचे की तरफ है, मतलब नीचे की तरफ फ्लो अलाउ नहीं करेगा वो। तो इसकी वजह से ये फॉरवर्ड स्ट्रोक मिलते समय, एक्सटेंड होते समय ये स्ट्रोक जो है हमें स्लो मिलेगा, ठीक है। तो इसको हम लोगों ने कंट्रोल किया, इसको हम लोगों ने मीटर किया, ओके। और कहाँ पे किया, आउटपुट पे किया, इसके लिए Meter Out Circuit ही है ये। और रिटर्न स्ट्रोक आते समय क्या होगा फिर, रिटर्न स्ट्रोक आते समय ये जो है पोजीशन हम लोगों ने इसका चेंज कर लिया, तो ये पी कनेक्ट हो गया अभी बी के साथ। तो जब पी कनेक्ट होगा बी के साथ तो यहाँ से फ्लो आएगा, यहाँ से ऊपर जाते समय ये फ्लो कंट्रोल वॉल में से भी पास होगा और इस चेक वॉल में से भी पास होगा और ये इसको पुश करेगा आगे की तरफ। लेकिन यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल है वो कंपलसरी उसको सिर्फ फ्लो कंट्रोल वॉल में से ही आना पड़ेगा, चेक वॉल इसको नीचे की तरफ आने नहीं देगा। तो ये रिटर्न स्ट्रोक भी आपको स्लोली मिलेगा। इस रिटर्न स्ट्रोक में भी, ये रिटर्न आते समय भी हम लोगों ने पोर्ट ए के यहाँ पे इसको कंट्रोल किया। पोर्ट ए इस केस में इसका आउटपुट पोर्ट है, ठीक है। तो ये Meter Out Circuit हो गया। तो Meter In और Meter Out दोनों को समअप करने के लिए आप सिंपली इसको इस तरह से कर सकते हो। पहले आइडेंटिफाई करो कि कौन सा केस है। अगर Meter In केस है फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए, तो फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए ए पोर्ट जो है वो रहेगा इनपुट पोर्ट। तो इनपुट पोर्ट के यहाँ पे पहले इस फ्लो कंट्रोल वॉल को बना लो, ठीक है। अभी हमें फ्लो कंट्रोल वॉल में से ही फ्लो को पास कराना है, तो चेक वॉल में से उसको फ्लो को पास नहीं कराना है, तो उसका एरो ऊपर की तरफ आएगा, ठीक है, इस तरह से। Now second case, second case में Meter In सर्किट है लेकिन रिटर्न स्ट्रोक को हमें कंट्रोल करना है। तो आइडेंटिफाई करो पहले कि रिटर्न स्ट्रोक के लिए इनपुट कौन सा है। तो रिटर्न स्ट्रोक के लिए पोर्ट बी जो है वो इनपुट पोर्ट रहेगा। तो पोर्ट बी के यहाँ पे आपको पहले इस तरह से फ्लो कंट्रोल वॉल को बनाना है और बाद में यहाँ पे दिखाना है चेक वॉल। चेक वॉल का डायरेक्शन भी ऊपर की तरफ रहेगा क्योंकि सिंस आप चाहते हो कि पूरा फ्लो जो है फ्लो कंट्रोल वॉल में से ही हो, ओके। Meter Out Circuit में फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए आइडेंटिफाई करो पहला कि आउटपुट पोर्ट कौन सा है। तो फॉरवर्ड स्ट्रोक के लिए आउटपुट पोर्ट होता है पोर्ट बी, तो बी के यहाँ पे फ्लो कंट्रोल वॉल और चेक वॉल लगेगा। तो यहाँ पे इस तरह से फ्लो कंट्रोल वॉल बना लो और चेक वॉल का डायरेक्शन अभी नीचे की तरफ दिखाओ क्योंकि हमें पूरा का पूरा फ्लो पास कराना है फ्लो कंट्रोल वॉल में से, ठीक है। सिमिलरली सेकेंड केस में अगर रिटर्न स्ट्रोक है तो रिटर्न स्ट्रोक के लिए आउटपुट पोर्ट रहेगा पोर्ट ए, तो ए के यहाँ पे आपको बनाना है फ्लो कंट्रोल वॉल और वहीं पे आपको बनाना है चेक वॉल। लेकिन ध्यान रहे चेक वॉल का डायरेक्शन नीचे की तरफ रहेगा, ठीक है। एक सिंपल ट्रिक है, Meter In सर्किट है तीनों भी केस के लिए, सभी केस में चेक वॉल का डायरेक्शन ऊपर की तरफ रहेगा और Meter Out Circuit है तो चेक वॉल का डायरेक्शन नीचे की तरफ रहेगा, ठीक है।